दोस्तो अगर आज आज आप दुनिया में किसी भी कोने में जाकर देखेंगे तो आपको वाँ इंटरनेट का इस्तमाल होता हुआ तो जरूर नजराएगा क्योंकि आज इंटरनेट लोगों की जरूरत ही नहीं बल्कि उनकी आदत बन चुका है और ये सब देखकर ये तो तै है कि अगर किसी गर में चाल लोग रहते हैं तो उनमें से तीन लोग इंटरनेट का इस्तमाल तो जरूर करते होंगे बल्कि अब तो कोरोना काल के बाद से बच्चे भी गर में रहकर इंटरनेट का इस्तमाल करने लगे हैं क्योंकि हम सभी जानते हैं कि आज के समय में इंटरनेट का इस्तमाल करना बहुत ही नॉर्मल और असान हो गया है। लेकिन इन सब चीजों को जानने के बाद अब मेरा आप सभी से एक सवाल है कि क्या कभी आपने ये सोचा है कि इंटरनेट का बर्तेडे का बाता है। या अगर मैं सरल बासा में कहूं तो क्या आप जानते हैं कि इंटरनेट का जनम कैसे हुआ और कभ हुआ। तो चलिए आज इस टॉपिक पर चर्चा करते हुए अपनी वीडियो को स्षीरू करते हैं और इंटरनेट की जनम से लेकर अब तक की कहानी को जानते हैं। दोस्तों ये बात है 54 साल पहले की यानी करीब 1969 की जब अमेरिका रक्षविबाग के Advanced Research Project Agency ने चार यूनिवर्सिटीज की कम्प्यूटर को नेटवर्किंग के जरिये जोड़ कर इंटरनेट की जनम को संबब बनाया था। और इस प्रोजेक्ट को उन्होंने नाम दिया था आर्पनेट यानी Advanced Research Project Agency Network लेकिन उस समय इंटरनेट का इस्तमाल खाली अमेरिकी मिलिटरी कर सकती थी। और अगर इस प्रोजेक्ट के उद्देश की बात करें तो इस प्रोजेक्ट का उद्देश से अमेरिका में Research और Education को बढ़ावा देना था। फिर साल आया 1974 जब आर्पनेट के निर्मान के बाद उसे कमर्सल तोर पर पेस किया गया। इस टीम बैनर्स ली ने ही 1991 में World Wide Wave यानी www का निर्मान किया था जिसके द्वारा इंटरनेट के इस्तेमाल और भी आसान हो गया। टीम बैनर्स ली ने मार्च 1989 में Information Management System का एक प्रपोसल त्यार किया। जिसे से पहली बार इंटरनेट पर HTTP यानी Hypertext Transfer Protocol Client का निर्मान हुआ। और इंटरनेट के इस्तेमाल में और मदद मिली। और यहां एक बात ध्यान देने वाली यह है कि टीम बैनर्स ली वही वैक्ती थे जिन्होंने Computer Program, HTML, URL और HTTP का भी निर्मान किया था। अब दिरे दिरे इंटरनेट के सरल बनने की इस दिशा में अन्य लोगों ने भी अपना योगदान देना शुरू कर दिया। इसी सूची में एक नाम आता है गूगल का भी क्योंकि टॉम निसन ने साल 1972 में इमेल यानि इलेक्रोनिक मेल की सुरुवात की थी। इमेल की निर्मान के बाद ही अमेरिका की National Science Foundation यानि NSF ने साल 1985 में NSF NET का निर्मान किया था। क्योंकि आर्पनेट की तुल्ला में National Science Foundation NSF NET का कई गुना बड़ा नेटवर्क था तो अगर इसमें गूगल का योगदान देखें तो साल 1998 में गूगल की लाँच होने के बाद तो जैसे मानों इंटरनेट का कल्यान ही हो गया। क्योंकि ये तो हम सभी जानते हैं कि गूगल एक सर्च इंजन है जिसने दुनिया भर के लोगों को बहुत ही तेजी से इंटरनेट से जोड़ा है। की गई विएसनल कंपणी ने अपनी टेलीफोन लाइन के द्वारा ही पूरी दुनिया भर के कंप्यूटर को बारत के कंप्यूटर से जोड़ा और इस तरह बारत में इंटरनेट की सुरुवात हुई इसके अलावा अन्य प्राइबेट सेक्टर की कंपनियों ने भी भारत म को परदान कर चुरू किया जिनने हम आज अनेकों कंप्यूटर की रूप में देख सकते हैं जो हमें इंटरनेट की से्वाएं परदान कर रही हैं और आज की बात करें तो बारत में करीब 25 करोर्र यूजर इंटरनेट के इस्तेमाल कर रहे हैं So, दोस्तो ये थी हमारी आज की वीडियो, I hope you like this video, so if you like this video, so don't forget to like, share and subscribe, जहिंग!